Hello friends, welcome to one day exam target. आज हम विषाणुओं से, कवक से, प्रोटोजोआ से होने वाले रोगों के बारे में जानकारी इकट्ठा करेंगे और अनुवांशिक रोगों के बारे में भी पढ़ेंगे। इन सभी रोगों के बारे में हमने ट्रिक बना रखी है, उम्मीद है आपको पसंद आएगा। और ये इस टॉपिक से क्वेश्चन बहुत ही पूछा जाता है, तो चलिए हम देख लेते हैं अपना टॉपिक। टॉपिक से पहले हम एक मोटिवेशनल लाइन देख लेते हैं। फ्रेंड्स, हमेशा संघर्ष कठिन ही होता है, लेकिन उसके बाद जीत हमेशा शानदार ही होती है। ये देख लेते हैं विषाणु से होने वाले रोग। विषाणु अति सूक्ष्म होते हैं, अकोशिकीय होते हैं, इनकी कोई अपनी कोशिका नहीं होती, ये किसी दूसरी कोशिका में रहते हैं, वहीं से वृद्धि करते हैं, प्रजनन करते हैं और पोषण प्राप्त करते हैं। विषाणु का अध्ययन विषाणु विज्ञान की शाखा के अंतर्गत किया जाता है, जिसे अंग्रेजी में वायरोलॉजी कहते हैं। ट्रिक देख लेते हैं हम। चलिए हम ट्रिक देख लेते हैं। रेखा हमें हिट करके पोएचे छोड़ गई। पोएचे कोई वर्ड तो है नहीं, तो याद करने में सुविधा हो इसलिए इसे कोष्टक में पीछे लिख दिया गया। तो अगर आप ऐसे याद करेंगे, रेखा हमें हिट करके पीछे छोड़ गई, तो याद हो जाएगा। रेखा एक लड़की दौड़ने में बहुत तेज है, जो जल्दी से दौड़ गई और हमें हिट करके पीछे छोड़ गई। तो रेखा के रे से रेबीज, खा से खसरा, हा से हर्पीज, मे से मेनिनजाइटिस रोग, ही से हेपेटाइटिस रोग जिसे पीलिया भी कहते हैं, कई तरीके का होता है, टा से ट्रैकोमा जिससे अभी अभी भारत मुक्त हुआ है। यहाँ पे जो करके वर्ड है वो साइलेंट है, इसका कोई यूज नहीं है, बस ये पूरा वाक्य बनाने के लिए लिख दिया गया था जिससे ये एक वाक्य अच्छा सा बन जाए, याद करने में आसानी हो। पो से पोलियो, हाँ पो से पोलियो हो गया, ए से एड्स है, चे से चेचक हो जाएगा। और ये कोष्टक में पीछे लिखा है, याद करने के लिए एक शब्द लिख दिया गया, पोएचे से पीछे आप बना सकते हैं क्योंकि पोएचे याद करने में आसानी ना हो। छोड़ में छो से छोटी माता, ड़ से यहाँ पर डेंगू ज्वर, गई में ग से गलसोत, ई से इन्फ्लुएंजा। आपको ये ट्रिक अच्छे से समझ आ गई होगी और ये याद करने में बहुत ही आसान होगा और इससे सारे विषाणुओं के रोग याद हो जाएंगे। एग्जाम में बहुत कंफ्यूजन होता है। अभी तक हमने देख लिया कि कौन सा रोग विषाणुओं के द्वारा होता है। अब हम ये देख लेते हैं कि उस रोग में प्रभावित अंग क्या होता है, क्योंकि अब एग्जाम में ये भी पूछा जाता है। तो रेबीज में तंत्रिका तंत्र, खसरा में संपूर्ण शरीर, हर्पीज में त्वचा, मेनिनजाइटिस में मस्तिष्क, हेपेटाइटिस में यकृत, ट्रेकोमा में आंख प्रभावित होती है, पोलियो में गला, रीढ़, हड्डी, नाड़ी संस्थान सभी, एड्स में प्रतिरक्षा प्रणाली, डब्ल्यूबीसी, व्हाइट ब्लड कार्पसल्स, ये जो प्रतिरक्षा प्रणाली को मजबूत करते हैं, मतलब रोगों से लड़ने में जो सहायता करते हैं वो खत्म हो जाते हैं। चेचक संपूर्ण शरीर प्रभावित होता है, छोटी माता संपूर्ण शरीर, डेंगू ज्वर में संपूर्ण शरीर, सिर, आंख, जोड़ मेनली। गलसोत से पैराथायराइड ग्रंथि जो गले में होती है, इन्फ्लुएंजा से संपूर्ण शरीर।
देख लेते हैं उस रोग का लक्षण क्या होता है। रेबीज में रोगी पागल हो जाता है, जीभ बाहर निकालता है। खसरा में शरीर पर लाल दाना पड़ जाता है। हर्पीज में त्वचा में सूजन हो जाती है। मेनिनजाइटिस में बहुत तेज बुखार आता है। हेपेटाइटिस पीलिया में पेशाब, आँख एवं त्वचा पीली हो जाती है। ट्रैकोमा में आँख में दर्द, लाल हो जाना। इससे पहले हमने करंट अफेयर्स में ट्रैकोमा के बारे में बताया था। पोलियो में ज्वर, बदन में दर्द, रीढ़ की हड्डी, आंत की कोशिकाएं नष्ट हो जाती हैं। एड्स में रोग प्रतिरोधक क्षमता कम हो जाती है, रोग से लड़ने की क्षमता कम हो जाती है। चेचक में तेज बुखार, शरीर पर चकत्ते पड़ जाते हैं और छोटी मात्रा में हल्का बुखार आता है, शरीर पर पित्तिकाएं बन जाती हैं। डेंगू ज्वर में क्या होता है? आँखों, पेशियों, सिर, जोड़ों में दर्द होता है। गलशोथ में ज्वर, मुंह खोलने में कठिनाई होती है। इन्फ्लुएंजा में क्या होता है? छींक, बेचैनी, गलशोथ, ये सब हो जाता है। और एग्जाम में अब लक्षण देख के प्रश्न पूछा जाता है। ये देखते हैं प्रोटोजोआ से होने वाले रोग। प्रोटोजोआ क्या होते हैं? परजीवी एक कोश के जीव होते हैं, जैसे हाइड्रा, पैरामीशियम, अमीबा, ये सब उदाहरण है। ट्रिक देख लेते हैं। सोने पे काम पाया, सोने पे मतलब सोने के बदले मुझे काम मिला, सोना दिया तो काम मिला, तो ट्रिक अच्छी है। सोने से सोने की बीमारी हो गई, पे से पेचिस, का से कालाजार, म से मलेरिया, पाया से पायरिया। प्रभावित अंग देख लेते हैं जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। सोने की बीमारी में प्रभावित अंग मस्तिष्क, पेचिस में आंत, कालाजार में अस्थि मज्जा, मलेरिया में तिल्ली एवं आरबीसी, पायरिया में मसूड़े। लक्षण देख लेते हैं इन सब रोगों के। सोने की बीमारी में बहुत नींद के साथ बुखार, पेचिस में श्लेष्मा एवं खून के साथ दस्त, कालाजार में तेज बुखार हो जाता है, मलेरिया में ठंड के साथ बुखार, पायरिया में मसूड़ों से रक्त। ये सारे बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। प्रोटोजोआ से बहुत क्वेश्चन पूछा जाता है, हर एग्जाम में पूछा जाता है। प्रभावित अंग तो मेनली। चलिए देख लेते हैं कवक से होने वाले रोग। कवक क्या होते हैं? पौधे होते हैं एक प्रकार के जिनमें क्लोरोफिल अनुपस्थित होता है। क्लोरोफिल जिनसे पत्तियों का रंग हरा होता है, ये अपना भोजन सड़े गले से प्राप्त करते हैं। माइकोलॉजी कवक विज्ञान, इसके अंतर्गत कवक का अध्ययन किया जाता है। ट्रिक देख लेते हैं। गंजा दामाद खाए फ्रूट। कैसा दामाद? गंजा है, क्या खाए? फ्रूट। तो ट्रिक बहुत इंटरेस्टिंग है, आप इसे आसानी से याद कर सकते हैं। गंजा से गंजापन, दामा से दमा, दा से दाद, खाए से खाज, फ्रूट से एथलीट फुट। अब हम इस पे देख लेते हैं कि इनके प्रभावित अंग क्या-क्या होते हैं। गंजापन में सिर प्रभावित होता है, दमा में फेफड़े, दाद में त्वचा, खाज में त्वचा, एथलीट फुट में त्वचा। अब लक्षण देख लेते हैं क्या-क्या होते हैं।
गंजापन में सिर के बाल गिर जाते हैं। दमा में कवक के स्पोर जाल बना लेते हैं, जिससे फेफड़े का मार्ग अवरुद्ध हो जाता है। दाद में क्या होता है? त्वचा पर लाल रंग के गोले हो जाते हैं। ये संक्रामक रोग है। दमा भी संक्रामक रोग है। संक्रामक रोग जो एक शरीर से दूसरे शरीर में फैलते हैं। खाज में त्वचा पर खुजली व सफ़ेद दाग। एथलीट फुट में पैरों की त्वचा फटने लगती है, ये भी कवक के द्वारा होते हैं। ये अब देखते हैं अनुवांशिक रोग किसे कहते हैं। अनुवांशिक रोग जो एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में फैलते हैं। ट्रिक क्या होता है? डॉक्टर वही पटाऊ वाला। डॉक्टर कैसा? पटाऊ वाला, पटा पटा के पैसा लेने वाला। तो बात समझ आ गई। यहाँ पे ये भी ट्रिक बहुत ही इंटरेस्टिंग है। तो चलिए देख लेते हैं। डॉक्टर के डा से कौन सा रोग? डाउन्स सिंड्रोम। आधा का से क्लिनीफिल्टर सिंड्रोम। डा से टर्नर सिंड्रोम। आर सॉरी रा यहाँ पे साइलेंट है, ठीक है। वही के व से वर्णांधता, ही से हीमोफीलिया, दोनों रोग बहुत इंपॉर्टेंट है। पटाऊ से पटाऊ सिंड्रोम वाला यहाँ पर साइलेंट है, कोई यूज नहीं इसका, बस ट्रिक बनाने के लिए। डाउन सिंड्रोम का लक्षण मंगोलिज्म, अनियमित सिर ढांचा, आंखें बाहर निकली हुई, बुद्धि मंद होती है, तो ये सब डाउन सिंड्रोम के लक्षण हैं। क्लिनिफेल्टर सिंड्रोम में क्या होता है? गुणसूत्र की संख्या सैंतालीस हो जाती है। ये रोग पुरुषों में होता है और यहाँ पर अभी हम समझाते हैं कि सैंतालीस कैसे हो जाती है। टर्नर सिंड्रोम में गुणसूत्र क्या होते हैं? पैंतालीस हो जाते हैं। ये रोग स्त्रियों में होता है। तो मनुष्य में गुणसूत्र की संख्या होती है तेईस जोड़े, यानी कि छियालीस। बाईस जोड़े कायिक गुणसूत्र होते हैं जो शरीर संरचना को बताते हैं, जो एक जोड़ा होता है बाईस जोड़े, और फिर उसके बाद एक जोड़ा जो बचता है वो लिंगी गुणसूत्र होता है, जो लिंग का निर्धारण करता है कि स्त्री होगी कि पुरुष होगा, मेल होगा कि फीमेल होगा। तो पूरा मिला के गुणसूत्र की संख्या कितनी हुई? छियालीस। और तेईस जोड़े में छियालीस ही गुणसूत्र होंगे, तो ये छियालीस गुणसूत्र होने चाहिए, लेकिन क्लिनिफेल्टर सिंड्रोम में गुणसूत्र की संख्या सैंतालीस हो जाती है। और टर्नर सिंड्रोम में क्या होता है? पैंतालीस। वर्णांधता में लाल व हरे की पहचान नहीं कर पाते हैं लोग। वाहक कौन होते हैं? स्त्रियां, लेकिन रोग प्रभावी होता है पुरुषों में। हीमोफीलिया में रक्त का थक्का नहीं बनता, हमेशा रक्त बहता रहता है। रोग की वाहक स्त्रियां होती हैं, लेकिन होता है रोग प्रभावी पुरुषों में। पटाऊ सिंड्रोम में रोगी के ऊपर के होंठ फटे होते हैं, तालू में दरारें आ जाती हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट ये ट्रिक है, आप इसे तैयार कीजिए, हर एग्जाम में इससे क्वेश्चन पूछा ही पूछा जाता है।
चलिए अब हम कुछ प्रश्नों को देख लेते हैं जो एग्जाम में पूछे गए। पहला प्रश्न, मस्तिष्क तथा मेरुरज्जु पर चढ़ी झिल्ली में सूजन आ जाने से होने वाला रोग पीसीएस 2008 में पूछा गया था। पहला है ल्यूकीमिया, दूसरा स्क्लेरोसिस, तीसरा पैरालिसिस, चौथा मेनिंजाइटिस। उत्तर है मेनिंजाइटिस। मेनिंजाइटिस रोग में मस्तिष्क तथा मेरुरज्जु को ढकने वाली झिल्ली में सूजन आ जाती है। इससे क्या होता है, लक्षण हमने पीछे बताया था, आप देख सकते हैं। ल्यूकीमिया में क्या होता है, श्वेत कणिकाओं की संख्या बढ़ जाती है। पैरालिसिस, लकवाग्रस्त रोग पैरालिसिस होता है। एड्स होता है, पीसी दो हज़ार एक ग्यारह में पूछा गया था, जीवाणु से, फफूंद से, कृमि से, विषाणु से। उत्तर है विषाणु से। एड्स का full form acquired immuno deficiency syndrome. किस वायरस से होता है? एचआईवी। उसका full form human immuno deficiency virus. बहुत इंपॉर्टेंट है, हर एग्जाम में लगभग पूछा ही पूछा जाता है क्वेश्चन। एड्स में प्रभावित होता है आरबीसी, रेड ब्लड कार्पसल्स, लाल रुधिर कणिकाएं की डब्ल्यूबीसी, व्हाइट ब्लड कार्पसल्स, श्वेत रुधिर कणिकाएं की प्लेटलेट्स या यकृत। तो उत्तर है डब्ल्यूबीसी, जिसमें श्वेत रुधिर कणिकाओं की संख्या कम हो जाती है, जिससे हमारा शरीर रोगों से नहीं लड़ पाता है, रोग प्रतिरोधक क्षमता कम हो जाती है। अगला प्रश्न देख लेते हैं। पोलियो, हेपेटाइटिस, चेचक, रेबीज, डेंगू ज्वर होता है किसकी वजह से? विषाणु की वजह से। आप उत्तर पीछे दे, देख सकते हैं। छठा प्रश्न, डेंगू बुखार में मानव शरीर में निम्नलिखित में से किसकी कमी हो जाती है? प्लेटलेट्स की, हीमोग्लोबिन की, शर्करा की, जल की। उत्तर है प्लेटलेट्स की। डेंगू बुखार को हड्डी तोड़ बुखार के नाम से भी जाना जाता है, इससे भी प्रश्न पूछा गया है। किसकी वजह से फैलता है? मच्छर। कौन सा? Aedes aegypti, Aedes albopictus, Culex fatigensis. ये मच्छर की वजह से फैलता है, लेकिन रोग होता किसकी वजह से? विषाणु की वजह से। मच्छर वाहक है, उस विषाणु को एक जगह से दूसरी जगह ले जाकर छोड़ता है। वाहक है मच्छर, रोग का कारक है विषाणु। ध्यान दीजिएगा, ये दोनों मेन पॉइंट है। यहाँ पर हमने जितनी भी चीज़ें बताई सब कुछ एग्जाम में पूछा गया है, और जितने जितने भी वर्ड हमने यहाँ पर यूज किए हैं सब एग्जाम में पूछे हुए वर्ड हैं। आप इस टॉपिक को ज़रूर तैयार कीजिएगा, एक क्वेश्चन ज़रूर मिल जाता है। और अब क्वेश्चन का पैटर्न ये बदल गया है कि कारक ना पूछ के प्रभावित अंग बहुत पूछा जाने लगा है। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी मेहनत अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा, जिससे हमेशा जब वीडियो डालें तो आप तक पहले पहुंचे। फ्रेंड्स, मानव रोग पर बनने वाले प्रश्नों को लेकर हम अगले वीडियो में उपस्थित होंगे। तब तक के लिए good bye and take care. Thank you.